पर्फेक्ट टेस्ट के लिए अगर आपको थाली पिट और धहपाटी की बाज़नी एक किलो प्रमान के साथ बनानी है चलिए सिखा दोंगे तो गैस पर मैंने कडाई रखी है कडाई में मैंने 250 से मिल के कप से दो बार जवार ली है तो करीब एज़वार आधा किलो इतनी है इसे हमें low to medium gas की flame पर एक दो मिनिट के लिए बुनना है बुनने के बाद इसे प्लेट में निकाल कर थंडा होने के लिए रख देना है अब फिर से कडाई में हम हाप कप इतना बाज़रा लेंगे तो यहाँ पर एक कप है दो सो पचास है मिलका और एक हाप कप है एक सो पचीस है मिलका और हाप कप तो वजन में आएगा है एक सो पचीस ग्राम के आस पास ही इसे भी हम अच्छे से बुनेंगे एक दो मिनिट के लिए और फिर से इसे भी प्लेट में निकाल कर रख देंग अब फिर से कड़ाई मिलेंगे हाप कप इतने गिहू और गिहू को भी हम एक दो मिनिट के लिए लो तो मिड़ेम गयास के फ्लेम पर भूनेंगे, भूनने के बाद इसे भी हमें प्लेट में निकाल कर रख देना है, हाप कप इतने यहाँ पर मैंने चना डाल ली है, और इसे हुशा जाता है अब हापक इतने चावल से क्रिस्पी बनता है खस्ता बनता है अगर आप चावल नहीं डालना चाएं तो यहां पर आफ पोहां बीडाल सकते में हमें इ tract प्रेट में निकल कर रख देंगे तो यहां पर इस सारे अनज हो गए अब इनमें डालने वाले हो मसाले तो यहां पर मैंने तीन टेंबल स्पोन इतना धना लिया है धना हमें एकदम लो गैस की फ्लेम पर ही बुनना है जादा बुनना नहीं है अब इसे भी हमने निकल कर रख दिया है अब उसी प्यान में मैंने लिया है दो टीयस पी इतना जीरा और रेगिलर जीया है यहाँ पर शाही जीरा लेने की जरूरत नहीं है इसे भी बुनने के बाद मैंने प्लेट में निकाल दिया है अब तो बड़ी शेप मेंने दो टी-ेसपी लिये है, और एक हमारी जो मसालों में होती है, ओू. वन टी-ेसपी इतना अजवाइन लिया है, और इसे भी भूनकर हम फ्लेट में निकाल कर रख देंगे. अब इन सारे अनाजों को मसालों को हमें ठंडा करना है, और फिर इसे पीसना है तो हमारा यहापर आटा बन के तयार है